तो हम बात कर रहे हैं इस सीरीज ऑफ लेक्चर्स में एंटी डायबिटिक ड्रग के हवाले से। सबसे पहले हमने जिक्र किया है डायबिटीज़ का कि डायबिटीज़ जैसे शुगर की बीमारी कहते हैं वो दो तरह की है, एक टाइप वन डायबिटीज़ होती है और एक टाइप टू डायबिटीज़ होती है। टाइप वन डायबिटीज़ अक्सर लोगों को पच्चीस से तीस साल की उम्र में हो जाती है। टाइप टू डायबिटीज़ जो है अक्सर औकात चालीस, पैंतालीस, पचास साल की उम्र में होती है या इससे उम्र बढ़ जाए तब हो जाती है। और टाइप वन डायबिटीज़ में जो मेडिसिन इस्तेमाल होती है उसका नाम है इंसुलिन, जबकि टाइप टू मेडिसिन इस्तेमाल होती हैं उसमें मुख्तलिफ तरह की टैबलेट्स आती हैं, जिसमें हमने ऑलरेडी जिक्र किया है मेटफॉर्मिन का, जिसमें बात हुई है ग्लिपिजाइड का। और आज इस वीडियो में जिस ड्रग का रिव्यू है उसको कहते हैं glimepiride. Glimepiride क्या है? ये एक सल्फोनाइल यूरिया की क्लास से बिलोंग करने वाली ड्रग है glimepiride. और इसकी जैसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं मुख्तलिफ डोजेज मार्केट में अवेलेबल हैं। गेट्रिल इसका ब्रांड है, गेट्रिल, और इसमें मुख्तलिफ तरह के डोजेज हैं। एक मिलीग्राम में अवेलेबल है, दो मिलीग्राम में अवेलेबल है, तीन मिलीग्राम में अवेलेबल और चार मिलीग्राम में भी अवेलेबल है। अब जाहिर सी बात है कि आपके डायबिटीज़ को देखते हुए ही डॉक्टर आपको जो है वो कोई एक Dose प्रेस्क्राइब करेगा। एक मिलीग्राम है तो आप एक ही मिलीग्राम की ड्रग लेंगे, दो या तीन मिलीग्राम ना लें, क्योंकि इसका डायरेक्ट ताल्लुक है आपकी शुगर लेवल से। और शुगर लेवल को मेंटेन करना बड़ा ज़रूरी है, सिर्फ कम नहीं करना होता। कम करने से तो हाइपोग्लाइसीमिया हो सकता है। याद रखिए, शुगर का बढ़ना अगर ख़तरनाक है तो शुगर का कम हो जाना बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। शुगर के बढ़ने में शायद आप ना मरें, शुगर के कम हो जाने में यकीनन आप मर जाओगे। तो आपने वही मेडिसिन उसी Dose में लेनी है कि जिसमें आपको प्रेस्क्राइब की जाती है। अच्छा, कुछ बातें इस मेडिसिन के हवाले से याद रखें कि दिन में एक टैबलेट आपके लिए काफ़ी है, लेकिन साथ में ये बात याद रखें अपनी डाइट और एक्सरसाइज का ख्याल लाजमी रखेंगे। और इसके अलावा इस गेट्रिल के साथ आप कोई दूसरी मेडिसिन इस्तेमाल नहीं करते, मेटफॉर्मिन वगैरह इस्तेमाल नहीं करते, वरना ये शुगर का लेवल बहुत ज़्यादा घटा देगा। और अगर शुगर बहुत ज़्यादा कम हो गई, हाइपोग्लाइसीमिया हो सकता है, जिसकी वजह से बेहोश हो सकते हो, कोई नुकसान हो सकता है, मर सकते हो। अच्छा, एक और बात, अक्सर जो डायबिटीज़ है ना, ये जो मेडिसिन हैं, इसका जो जिन जिनको डायबिटीज़ होती है उनको दिल का भी प्रॉब्लम होता है, लेकिन गेट्रिल एक ऐसी मेडिसिन है जो दिल के मसले मसाइल के साथ ज़्यादा छेड़खानी नहीं करता, यानी एक सेफ ड्रग है, ज़्यादा डैमेज इफेक्ट इसका नहीं है। तो गेट्रिल आप बआसानी ले सकते हो, इसमें कोई मसला नहीं होता। अच्छा, एक बात जो मैं आपको बता दूं कि प्रेगनेंसी में भी तो अक्सर लोगों का जो है वो उनका ग्लूकोज लेवल बढ़ जाता है। अच्छा, अब इसको हम कहते हैं जेस्टेशनल डायबिटीज़, लेकिन उसमें कभी भी कोई मेडिसिन खुद से इस्तेमाल नहीं करते हैं, अपनी गायनाकोलॉजिस्ट से मशवरा करें और गायनाकोलॉजिस्ट जिस तरह मशवरा दे उसके मशवरे के मुताबिक ही आप किसी ड्रग का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मेडिसिन के हवाले से कोई भी जानकारी चाहिए आप कमेंट सेक्शन में पूछिए। साथ ही एक छोटी सी गुजारिश होती है हमारी कि चैनल को लाइक कर लें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।